ठीक है तो देखो अब लास्ट क्लास में जो हमने टेंशन फोर्स पढ़ा था, उसके बाद उसको और कंटिन्यू कर रहे हैं। टेंशन फोर्सेस को और फर्दर कंटिन्यू करके। स्क्रीन विजिबल है आपको? ओके स्क्रीन विजिबल है। ओके ठीक है थैंक यू ठीक है थैंक यू बच्चे। देखो, आज ना आप जो लर्न करोगे स्ट्रिंग का मोशन अंडर स्ट्रिंग में, एक और टॉपिक आप लर्न करेंगे मोशन अंडर स्ट्रिंग में, वो है पुली का कंसेप्ट। मोशन अंडर स्ट्रिंग में आज आप जो लर्न करोगे वो पुली वाला कंसेप्ट लर्न करोगे कि पुलिस के साथ किस तरीके से बॉडी आगे बढ़ती है विद पुलिस। ठीक है कार्तिक, थैंक यू बच्चा फारूस आनंद जी। तो जो पुलिस है वो ऑलमोस्ट सभी लोगों ने देखा होता है कि जो पुली है वो किस टाइप की होती है, मतलब हम सबने इसको कहीं ना कहीं देखा जरूर होगा अपनी लाइफ में। और इसको अगर हम ड्रॉ करके देखना चाहेंगे, है ना, ऑलमोस्ट सभी ने देखा होता है कि एक सर्कुलर पुली होती है, ठीक है, एक सर्कुलर पुली टाइप की चीज़ होती है, तो ऐसे करके आप एक मान सकते हो, ठीक है। हम्म, हाँ रणवीर जी, सभी ने देखा है एक्चुअली। तो ये मैंने एक सर्कुलर ऑब्जेक्ट आपके सामने लिया है जिसको आप कह सकते हो कि ये एक पुली है, ठीक है, सर्कल के फॉर्म में होता है और इसके चारों तरफ से स्ट्रिंग पास होती है, है ना, इसके चारों साइड से, मतलब एक स्ट्रिंग को इधर भी हैंग करते हैं और दूसरे साइड पर भी स्ट्रिंग को हैंग करते हैं, एंड then स्ट्रिंग का कुछ पोर्शन ऐसा भी होता है जो इस पुली के ऊपर से ऐसे क्रॉस करता है, मतलब some string is on the pulley, ऐसे इस तरीके से भी स्ट्रिंग जाती है, ठीक है। और ये जो पुली है इसको हम लोग किसी न किसी जगह से सस्पेंड कर देते हैं, मतलब लटका देते, लटका देते हो आप इसको ऐसे करके, किसी एक पॉइंट से इसको आप ऐसे सेंटर पॉइंट से सस्पेंड करते हो और ऊपर कहीं से फिक्स कर देते हैं ताकि ये पुली नीचे ना गिर जाए कहीं, है ना, कहीं ना कहीं ये अटैच होती है पुली। और पुलिस का मेनली जो काम है, पुलिस का जो मेन पर्पस है वो क्या है, जो मेन पर्पस है, yes once screen is black, if you are drawing something it is not visible. Okay, just a minute here, just a minute, just a minute, just a minute. I think now it is visible. Okay, now it is visible. Vedika and वो कंफर्म करो आप लोग, है ना। वंस, वंश अग्रवाल अभी दिख रहा होगा ना? हाँ सॉरी, वो ब्लैक स्क्रीन थी। ठीक है ठीक है ठीक है, चलो हो गया।
तो ये मैंने कहा एक सर्कुलर ऑब्जेक्ट है पुली, एक pulley is a circular object और चारों तरफ उसके स्ट्रिंग है और देन उसके बाद हम क्या करते हैं, उस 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 ब्लॉक से एक ऑब्जेक्ट अटैच करते हो, मतलब स्ट्रिंग से कोई एक ऑब्जेक्ट अटैच किया जाता है, लाइक कोई भी रेक्टेंगुलर ऑब्जेक्ट या जैसा भी ऑब्जेक्ट। तो मान लो इस तरफ हमने एक ऑब्जेक्ट अटैच किया, ठीक है, और उसके बाद हम इसको दूसरे साइड से जा करके पुल करते हैं। तो अब आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा कि पुली होती क्या है, मतलब अगर पुली के बारे में पूछा जाए कि आप डिफाइन करो, मतलब आपसे कहा जाए कि अगर आपको कहा जाए व्हाट इज अ पुली, इसको आप कैसे डिफाइन करोगे, मतलब ये क्या है। तो मैं आपसे कह रहा हूँ कि जो पुली है वो हमारे लिए सिंपली फिजिक्स के लैंग्वेज में एक हमारे लिए मशीनरी है, Machine है और कुछ नहीं है। और एक Machine के लिए क्या काम होता है, Machine, आप डेफिनेशन ऑफ Machine क्या देते हो कि एक Machine को डिफाइन करना हो तो क्या डेफिनेशन देंगे आप, ठीक है। तो Machine की बहुत अच्छी डेफिनेशन जो है वो, अगर आप डेफिनेशन ऑफ Machine चाहते हो तो एक बहुत अच्छी डेफिनेशन जो है, है ना, हाँ कार्तिक, थ्री इडियट्स मूवी जो है, है ना, थ्री इडियट्स मूवी में अगर आपने सुना हो कि व्हाट इज Machine, तो एक बहुत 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 अच्छी डेफिनेशन दी गई है कि something which reduces the human effort, that is machine, ठीक है, कोई भी चीज। तो जो एग्जाम्पल, मतलब जो Machine, अब पुली हमारा कौन सा एफर्ट रिड्यूस कर रहा है, पुली जो है वो हमारा कौन सा एफर्ट रिड्यूस कर रहा है, इसके बारे में आपसे मैं जानना चाहूंगा। पुली हमारा कौन सा एफर्ट रिड्यूस कर रहा है ये आपको समझाना पड़ेगा कि किस तरीके से पुली ने आपको एज अ मशीनरी आपकी हेल्प की है, क्या एडवांटेज दिया है, है ना। तो सुनिएगा, टॉर्क नहीं, आपको मैं एक एग्जांपल देता हूं, सुनना क्या एग्जांपल है ये। नहीं श्रेष्ठ विश्वकर्मा, अब आप लोग रुको, एक मिनट रुको, अब आप लोग दो थोड़ी से थोड़ा सा वेट करिए, थोड़ा सा वेट करो, मैं आपको कुछ एग्जांपल देने जा रहा हूँ और आप मुझे उस एग्जांपल से समझ जाओगे, ठीक है। मैं क्या कहने जा रहा हूँ, मान लो हमारे पास ये कोई पर्सन है, ठीक है ना, इस तरीके से। अब आप डायग्राम थोड़ा सा वैसे रहेगा बट समझ लेना, ठीक है, थोड़ा सा कार्टून टाइप का रहेगा पर्सन, बट फिर भी समझ सकते हो आप, ठीक है। एक पर्सन है मान लो, ठीक है, और ये जो पर्सन है इसकी जो आर्म्स हैं, अब आप अब आप खुद सोचना, ये आप अगर आप खुद भी ट्राई कर सकते हो कि अगर आपकी ये आर्म्स हैं तो, और अगर आपने अपने आर्म्स के ऊपर, अपने आर्म्स के ऊपर कुछ लोड रखा है, लोड, आपने आर्म्स के ऊपर कुछ लोड है, डंबल बांध सकते हो, डंबल एक्सरसाइज करने के लिए, और आप अपनी आर्म्स को ऊपर की तरफ लेके जाओ, आप अपनी आर्म्स को ऊपर की तरफ लेके आओ, मतलब आप अपने हाथ पर कुछ रखो और आप अपनी आर्म्स को ऊपर अप साइड लेके जाओ, तो यहाँ पर आपको मसल्स बनती हैं, यहाँ पर मसल्स बनने लगती हैं, इस साइड मसल्स बनने लगती हैं। कभी भी अगर आप प्रैक्टिस करोगे, अगर अपना हाथ पर कुछ लोड रखो और उसको हाथ को ऊपर करते जाओ तो एक मसल्स बनती हैं, यानी यहाँ पर आपको यहाँ पर कुछ प्रेशर फील होता है। ये बहुत कॉमन एक्सरसाइज बता रहा हूँ आपको, कभी भी अगर आपने किया हो इसको। हाँ, बाइसेप्स वाला, राइट। सिंपल सा लॉजिक है, आप समझ गए मैं क्या कहना चाह रहा हूँ कि अगर आप अपना आर्म ऊपर की तरफ, जो आपकी एल्बो है, ठीक है, जो आपका ये एल्बो वाला पोर्शन है, आप इस एल्बो वाले पोर्शन से अपना आर्म को अगर आप फोल्ड करते हो फ्रॉम द एल्बो पार्ट, अगर आप अपना आर्म फोल्ड करो, है ना, तो क्या होगा, क्या होगा कि आपके यहाँ पर मसल्स क्रिएट होने लगती हैं, that means कि यहाँ पर प्रेशर पड़ता है आपको, और आप बहुत ज़्यादा टाइम तक कर नहीं सकते हो इसको। एग्री कर रहे हैं इसको आप? वहीं पर, वहीं पर अगर आप अपना आर्म नीचे की तरफ लाओ, डाउन साइड पर, ये ऊपर ले जाने के बजाय अगर आप इसको डाउन साइड लाओ तो आप रिलैक्स फील करते हो, मतलब इधर आने पर आप रिलैक्स फील करते हो और ऊपर जाने पर आप टेंस फील करते हो, थोड़ा सा आप टेंशन में आते हो यहाँ पर। ये एग्जाम्पल आपके समझ में आएगा? हाँ, बाइसेप्स और ट्राइसेप्स वाला जो भी है ना, ये बात समझ में आ रही है? आप इस एग्जाम्पल को समझो पहले आप कि अगर आप अपना आर्म ऊपर खींचते हो तो क्या फर्क पड़ता है और आर्म को डाउन साइड पे लेके जाते हो तो क्या फर्क पड़ता है। इसमें कोई डिसएग्री कर रहा है कि नहीं ये गलत चीज बताई जा रही है, है ना? हाँ जी, पौरुष ग्रेविटी की वजह से है, जिसकी भी वजह से, बट कंसेप्ट यही है कि हमारा ह्यूमन एफर्ट ये है, ठीक है। अब आप आइए जरा, ये बिल्कुल हंड्रेड परसेंट सही है। हम्म, थैंक यू रणधीर। अब सुनो क्या होता है, अब सुनिएगा क्या होता है। मान लो हमारे पास कोई ऑब्जेक्ट है, ठीक है, मैं आपको एग्जांपल देता हूँ, आपको समझ में आएगा कि पुली किस तरीके से वर्क करती है, ठीक है। पुली किस तरीके से वर्क करती है इसको समझने के लिए आप आंसर देखो। हमारे पास कोई ऑब्जेक्ट है मान लिया, इससे हमने कोई एक स्ट्रिंग अटैच की और ऊपर हम कहीं खड़े हैं, मान लो यहाँ कहीं पर, यहाँ कहीं पर आप खड़े हो, ऐसे ग्राउंड लेवल है कोई, और यहाँ पर आप खड़े होकर के उस स्ट्रिंग को वापस खींचोगे, ठीक है। यहाँ पर आप खड़े हो गए और आपने इस स्ट्रिंग को पकड़ा, इस स्ट्रिंग को होल्ड किया। अब आप अपना आर्म किस तरफ लाओगे? अगर मान लो ऐसे पकड़ा मैंने, है ना, और मुझे इस बॉडी को ऊपर मूव करना है, अब ऊपर लाना है, तो आप अपना ये जो एल्बो है उस एल्बो पर अपनी आर्म को ऊपर की तरफ लेके जाओगे या नीचे की तरफ लेकर के आओगे, ये बताओ आप।
ठीक है ना, अप साइड ऑब्वियसली, यानी आप अपना आर्म ऐसे मूव करोगे अप, तो जब आप अपना आर्म ऐसे मूव करोगे तो आपका आर्म जब ऐसे होगा ना, तो फिर आपको यहाँ पर वही मसल्स वाली कंसेप्ट आएगी कि आपको यहाँ पर प्रेशर फील होगा, आपके इस आर्म पर प्रेशर आएगा, आपके हाथों पर थोड़ा सा लोड फील होगा। So pulling the object upward will be, pulling this object upward, pulling the object upward by the help of string, with the help of string. अगर आप कोई भी स्ट्रिंग ले और मान लो ये बहुत हैवी बॉक्स है, अगर ये हैवी बॉक्स है तो इसमें एक एक्सरसाइज हो जाती है, आपके आर्म्स की एक्सरसाइज होती है, आपके बाइसेप्स बनने लगते हैं। तो ये एक एफर्ट लग रहा है आपका। अब इस एफर्ट को रिड्यूस कैसे करोगे, इस एफर्ट को रिड्यूस कैसे करोगे, पुली किस तरीके से आपके इस एफर्ट को रिड्यूस करती है वो देखिएगा, है ना। पुली का रिडक्शन, पुली आपको कैसे हेल्प करती है वो, हाँ रणधीर। अब आप जब आप इस तरफ आते हो दूसरे साइड से, आप दूसरे साइड जा जाओ, यहाँ खड़े हो जाओ, और यहाँ पर खड़े होकर के जब आप स्ट्रिंग के इस एंड को होल्ड करोगे ना, अगर आप अपने हाथ से इसको होल्ड करो, तो अब आप इस पॉइंट को किधर लाओगे, अब आप इस पॉइंट को नीचे खींचो, आपको नीचे पुल करना पड़ेगा। जब आप राइट साइड पर नीचे पुल करोगे तो लेफ्ट साइड ऑटोमेटिकली ऊपर चला जाएगा। तो यहाँ पर आपका आर्म इस तरफ जाएगी, आपकी आर्म मूवमेंट डाउनवर्ड है, आपकी आर्म मूवमेंट डाउनवर्ड है, जबकि लेफ्ट साइड पर आपकी आर्म मूवमेंट अपवर्ड है। हाँ कार्तिक, हाँ ट्राइसेप बनते हैं बच्चे, पुलिस के थ्रू बनते हैं, पुलिस के थ्रू एक्सरसाइज की जाती है। तो आपने समझा क्या हुआ कि इन दोनों केसेस में क्या हो रहा है, आपके पास उतना ही हैवी बॉक्स है, लेकिन कंफर्ट लेवल, कंफर्ट लेवल कहाँ पर ज़्यादा होगा, यहाँ पर पर्सन थोड़ा सा कंफर्ट कंडीशन में है, कंफर्टेबल है। कंफर्टेबल इसलिए है क्योंकि जो फोर्स है उसके आर्म्स पर उतना स्ट्रेस नहीं आ रहा जितना स्ट्रेस पहले आ रहा था। हाँ Abhyuday, forearm muscles also contract, बिल्कुल सही है। तो यही इस पुली ने काम किया। ये जो पुली है इसने आपका क्या किया, आपके एफर्ट को रिड्यूस कर दिया, एंड that is why हम कह रहे हैं कि पुली जो है वो एक मशीनरी है। तो और एवर, और Machine का काम क्या है, because अगर पुली को आप एक मशीनरी, पुली को अगर आप मशीनरी कह रहे हो तो उस Machine का काम क्या है, तो मशीनरी का काम हमेशा क्या होता है, जो मशीन्स होती हैं वो हमेशा कुछ ना कुछ आउटपुट प्रोड्यूस करती हैं, they give some output. आप Machine के अंदर कुछ इनपुट डालते हो and you get some output उससे। तो पुली में हमारा इनपुट क्या है और पुली का आउटपुट क्या है, और जी रुको, आप समझा रहे हैं, एक मिनट रुक जाओ थोड़ा सा। पुली में हमारा इनपुट क्या है और आउटपुट क्या है वो समझिए, बिकॉज अगर आपने इसको एक मशीनरी कहा है ना, तो ये जो पुल है, जो आप डाउनवर्ड पुल लगाते हो, डाउनवर्ड पुल, ये हमारा इनपुट है। और पुली एज अ मशीनरी क्या काम करती है कि जब आप स्ट्रिंग को डाउनवर्ड पुल करते हो, इस तरफ डाउनवर्ड पुल करते हो, है ना, राइट साइड वाले स्ट्रिंग को जब हम डाउनवर्ड पुल करेंगे तो ये पुली किसी मैकेनिज्म के थ्रू, वो अब एक इंजीनियरिंग का पार्ट है, मतलब वो कि ऐसा कैसे कैसे होगा वो अभी हम उस पर नहीं जा रहे, वो class 9th का पार्ट नहीं है कि ये चीज़ें कैसे प्रोसेस की जाती हैं, ठीक है, वो थोड़ा सा एडवांस लेवल क्लास 11th और फर्दर बीटेक की चीज़ें हो जाएगी। बट अभी के लिए आप सिर्फ ये समझो कि जब आप राइट साइड वाले स्ट्रिंग को डाउनवर्ड पुल करते हो तो आपके इसी, इसी पुलिंग फोर्स को पुली दूसरे साइड पर ट्रांसफर कर देता है with the change of direction, with the change of direction. आप सिर्फ ये समझेंगे, whatever pulling force you are applying on the right side in the downward direction will be transferred to the left side on the box with change in direction. So if you pull downward on the right side, you get upward pull on the left side automatically. ये पुली का काम है, ठीक है। जितना भी आप पुलिंग फोर्स लगाओगे वो लेफ्ट साइड पर ट्रांसफर हो जाएगा with the help of pulley. कैसे होगा उसकी डिटेल पे हम नहीं आ रहे, कैसे होगा उसकी डिटेल पे नहीं जा रहे हैं अभी, क्योंकि वो एक मैंने फिर बोला ये समझा नहीं सकते हैं, ठीक है। और बच्चा आप लोग रुक जाओ, अभी अभी कोई मैसेजिंग मत करिए आप लोग, अभी कोई मैसेजिंग नहीं करिए, अभी लेक्चर जब हो जाए उसके बाद डाउट पूछिएगा, आंसर मिलेगा आपको। सबसे पहले तो आप समझो कि पुली क्या है। तो पुली मैंने फिर बोला कि पुली एक सिम-, सिंपल Machine बोलते हो आप इसको, it is a simple machine which transfers the force from one side, which transfers the force from one side to the other side with change of direction. I repeat, it is a simple machine which transfers force from one side to the other side, right? Force from one side to the other side with change in direction. That is the definition of pulley. Working point of view से अब बहुत सारी क्वेरीज वेरी आती हैं, बहुत सारी क्वेरीज आती हैं, तो उन क्वेरीज को मैं रिजॉल्व करना चाहूंगा। यहाँ पर देखो बहुत सारी क्वेरीज आपकी आएंगी, तो उनको अब आप वन बाय वन रिजॉल्व करिएगा।
एंड थोड़ा सा आप वेट करो, आपकी क्वेरी मैं हंड्रेड परसेंट रिजॉल्व करने के मूड में हूँ। देखो कैसे होगा ये। सबसे पहला क्वेश्चन ये पुली है मान लें, फर्स्ट क्वेश्चन अगर हम इसको पुली मान लें सर्कुलर फॉर्म में, और इस तरफ हमने और इस तरफ कुछ ऐसे रखा आपने, ये स्ट्रिंग्स मान लें, और यहाँ पर हमने मान लो कोई बॉक्स प्लेस किया है, यहाँ पर कोई बॉक्स है। तो फर्स्ट क्वेश्चन जो आपने अभी पूछा है, और ये पुली ऑब्वियसली सस्पेंडेड होगी कहीं से, अदरवाइज ये नीचे गिर जाएगी, ग्रेविटी इसको नीचे ले आएगी, तो पुली को मुझे होल्ड करना पड़ता है। नाउ अब आपने क्वेश्चन कहा कि सर अगर हम इस तरफ खड़े हैं, ठीक है, और हम हमने अपनी पूरी ताकत लगा करके इसको डाउनवर्ड पुल किया, और मान लो आपने कोई एक फोर्स लगाई, सपोज दैट आप पुल करते हो, लेट से ये पुल इट बाय कोई भी एक फोर्स मान लें, 20 न्यूटन मान लें, 200 न्यूटन मान लें, बहुत ज़्यादा आपके अंदर पावर है तो आप 200 न्यूटन की फोर्स से डाउनवर्ड पुल करते हो। तो ये जो पुली है इसके बारे में मैं आपसे कह रहा हूँ कि ये एक मशीनरी है, मशीन है ये। इस मशीन का काम क्या है, आपके इस 200 न्यूटन फोर्स को दूसरे साइड पर ट्रांसफर किया जाए। ये ये इस पुली का काम है कि जो आप ये पुल लगा रहे हो ना, you pull it by 200 newton, so this pull will be transferred to the left side. This pull is transferred to left side. अब क्वेरी ये है, क्या सेम इंटेंसिटी होगी, क्या ये 200 पूरा पूरा 200 ही ट्रांसफर होगा या कुछ कम हो जाएगा? और जेन्युइन पॉइंट है, जेन्युइन पॉइंट है ये। तो मेरा क्वेश्चन क्या है, मेरा आंसर क्या है इसके लिए, कि जितना आप डाउनवर्ड पुल लगाओगे, है ना, ये ऊपर के साइड लगेगा, यहाँ पर डायरेक्शन चेंज होगा, तो आप डाउनवर्ड पुल करोगे तो पुली की वजह से दूसरे साइड पर ये अपवर्ड हो जाएगा। Downward pull will become upward pull on the other side. Point number one. And this is denoted by capital T, which is tension force, and it should be equal to 200 Newton if we assume everything to be ideal, everything to be ideal. अब मशीनरी में एक सुनिएगा, मशीनरी जो होती हैं, जो भी मशीन होती है दुनिया की, कोई भी मशीन जो होती है वो 100% एफिशिएंट नहीं है, कोई भी मशीन 100% एफिशिएंट नहीं है। तो मैंने आपको आइडियल केस माना। अब आइडियल केस क्या है? आइडियल केस का मतलब मैं ये एज्यूम कर रहा हूँ कि ये मशीन बहुत परफेक्ट मशीन है और उस परफेक्ट मशीन में कहीं पर कोई लॉस नहीं हो रहा। सो जितना आप इनपुट दे रहे हो विच इज 200 न्यूटन, देखिए जो आप पुल करते हो वो इनपुट है और वो जब दूसरी तरफ ट्रांसफर होता है तो वो उसका आउटपुट है। तो हमने एक आइडियल कंडीशंस मानी है, दैट मीन्स कि हमारे रियल लाइफ में, in real life, in real life output will always be less than 200 newton, always less than 200 newton real life में।
But on paper on paper और आप कह सकते हो कि अभी हमारी एज काफ़ी कम है, class 9th में पढ़ रहे हैं हम लोग, तो इस स्टेज पर हमें और चीज़ों को समझने में थोड़ा सा प्रॉब्लम है, बिकॉज, uh, ग्रेजुअली वो एज के साथ आप लर्न करोगे, कुछ चीज़ें क्लास 11th में लर्न करोगे, कुछ चीज़ें आप फिर जब इंजीनियरिंग में एंटर करोगे तब, तब लर्न करोगे, राइट। तो ये एक बार में समझ कभी नहीं आएगा, पुली, पुली का टॉपिक एक बार में कभी नहीं समझ में आएगा। बट अभी आप इतना मान लो कि ये लॉस होता है रियल, रियल लाइफ में, ये लॉस होता है रियल लाइफ में। अब क्यों लॉस होता है वो समझिएगा, क्यों लॉस होता है इसका आंसर समझो। उसके पहले आइडियल कंडीशंस क्या हैं, है ना, उसके पहले आपको ये भी समझना पड़ेगा कि आइडियल कंडीशंस क्या हैं। सुनिए, तो आइडियल पुली कब बनते हैं, तो उसके मैं आंसर दे रहा हूं आपको। आइडियल पुली कब होती है? नंबर वन, उसमें जीरो मास हो। नंबर टू, पुली में कोई फ्रिक्शन नहीं होना चाहिए, no friction on surface of pulley, कोई फ्रिक्शन नहीं होना चाहिए। ये दो कंडीशंस आपकी आइडियल हैं। अब ये कैसे फुलफिल होंगी यार? ये कार्तिक मैं क्या बोल रहा हूँ यार, पौरुष जी रुक जाओ भाई, मैं क्या कह रहा हूँ, मैं तो पहले बोल रहा हूँ कि आइडियल चीजें जो होती हैं, आइडियल का मतलब होता है only in your mind, only in your mind. Ideal pulley का मतलब something which is in your mind, कि ऐसा होना चाहिए, but that will never happen, कभी नहीं होगा, ये होगा कभी नहीं। रणधीर जी पॉसिबल ही नहीं है। मैं फिर बोल रहा हूँ आपको, आइडियल पुली पढ़ने का मतलब ये नहीं है, it is just a thought, just a thought in our mind कि ऐसा होना चाहिए, बट ये थॉट रियलिटी में कभी भी कन्वर्ट नहीं होगा, कभी नहीं होगा। ठीक है, दैट इज जस्ट इमेजिनेशन कह लो आपकी, ये मेरी इमेजिनेशन है कि ऐसा कुछ होगा। और साइंस इसी तरीके से आगे बढ़ती है। साइंस में क्या होता है कि पहले हम चीज़ों को आइडियल एज्यूम करते हैं, इमेजिनेशन करते हैं, एक थॉट अपने मन में लाते हैं, फिर उस थॉट को इम्प्लीमेंट करते हैं। तो इम्प्लीमेंटेशन के बाद हमें ये मालूम चलता है कि नहीं यार, कुछ चीज़ें पॉसिबल नहीं है। तो उस पर मत जाना अभी, उस पर बिल्कुल मत जाइएगा आप अभी कि क्या हो रहा है, अभी आप चुपचाप एक्सेप्ट करो इसको। ठीक है, हमने कहा ना कि ह-, हर एक चीज़ का आंसर आएगा, बट उसकी एक एज होगी। आप इंजीनियरिंग में एंटर करेंगे आपको सारा आंसर मिल जाएगा। So ideal pulley, zero mass, no friction on the surface of pulley. इससे क्या होगा?
नहीं करते, no friction on the pulley. In other words आप ये भी कह सकते हो कि जो पॉइंट नंबर टू है, पॉइंट नंबर टू, उसमें हम ये भी कहते हैं कि पुली रोटेट ना करे। This is no rotation of pulley ideal case में, there is no rotation of the pulley. इस बात को ऐसे समझो, आप जब वॉशरूम में जाते हो, नहाने के लिए जाते हो या वॉश बेसिन में जाते हो हैंड वॉश करने के लिए, तो जब आप नल को खोलते हो, टैप को जब ओपन करते हो और आपके हाथों में सोप लगा हो, अगर सोप लगा हो, तो आपने कभी भी नोटिस किया हो कि उस टैप को ओपन करना डिफिकल्ट हो जाता है, उसको रोटेट करना डिफिकल्ट हो जाता है, है ना। कभी भी अगर आप नहाते वक्त आपके हाथों में सोप लगाओ और उसके बाद आपको नल खोलना हो तो शायद नल खुलता ही नहीं है, रोटेट ही नहीं होता, आपका हाथ स्लिप कर जाता है उसके ऊपर से, तो रोटेट नहीं कर पाता वो, राइट। तो क्या होता है कि जब अब उसको आप पुली वाले एग्जाम्पल से लो, पुली वाले एग्जाम्पल से, वो जो आप ओपन कर रहे हो ना, अगर स्मूथनेस होगी तो रोटेशन नहीं हो सकता कभी। जितनी ज्यादा स्मूथनेस होगी रोटेट नहीं कर पाएँगे, उसके लिए रफनेस चाहिए होती है, रफनेस। तो सेकंड नंबर का पॉइंट यही है, आइडियल कंडीशंस में लुब्रिकेंट टाइप की चीज हो गई कि हम ये एज्यूम कर रहे हैं, हम ये एज्यूम कर रहे हैं कि जो पुली है वो रोटेट नहीं कर पाएगी, उसके ऊपर इतना ज्यादा स्मूथनेस है कि वो रोटेट कभी नहीं कर पाएगा। मतलब स्ट्रिंग जो है, स्ट्रिंग पुली के ऊपर से स्लिप कर जाएगी, फिसल जाएगी, रोटेट नहीं करेगी। ये मेरा एजम्पशन है, मैं फिर बोल रहा हूँ, ये सब कुछ रियल लाइफ में कभी नहीं होगा। But to start with the chapter and as per our age, class 9th, right, तो हर एज के हिसाब से ही होती है ना। तो आपको क्या होगा, इन दो कंडीशंस में ये मानना पड़ता है कि यस। और तीसरी कंडीशन क्या है आइडियल पुली के अलावा? थर्ड कंडीशन हम एक और चीज लगाते हैं यहाँ पर, ideal string. And ideal string मतलब the string which has zero mass. ये भी हमारा थॉट है, बट क्योंकि ऐसा दुनिया में कोई भी मटेरियल नहीं है जिसके अंदर मास नहीं है, तो हमने ये माना है कि न तो स्ट्रिंग में कोई मास है, न पुली में कोई मास है, न पुली में कोई रफनेस है। मोस्ट आइडियल कंडीशंस आप इमेजिनेशन में ला रहे हो, और इन सब कंडीशंस के बाद आप ये कह सकते हो कि अगर आप 200 न्यूटन का फोर्स डाउनवर्ड लगाओगे तो इतना ही फोर्स दूसरे साइड पर डायरेक्शन चेंज करके मिलेगा। मतलब कि अगर आप डाउनवर्ड लगा रहे हो तो on the other side you will get the same force in the upward direction. But इससे फायदा ये हुआ कि डाउनवर्ड पुल करने पे आपका जो आर्म है, डाउनवर्ड पुल करने पर आपकी जो आर्म है, है ना, जो आपकी बॉडी की जो आर्म है, वो आर्म यहाँ पर आपको नीचे लानी पड़ती है, और जब आप अपने आर्म को नीचे लाते हो तो यहाँ पर आपको लेस प्रेशर फील होता है। That is just आपको ये कंफर्ट मिलता है, आपको अपने आर्म्स में प्रेशर कम फील होता है। सिर्फ इतना ही एडवांटेज मिला आपको, और कोई एडवांटेज नहीं मिल रहा है इसके अंदर। इसी को मैकेनिकल एडवांटेज कहा गया है कि ठीक है, कम से कम मेरे हाथों को आराम मिल रहा, रिलैक्स मिल रहा है मेरे हाथों को, ठीक है। और फिजिकल फिटनेस अलग से बन रही है आपकी, वो अलग चीज है। नाउ अगर ये बॉक्स, सुनिएगा, अगर ये बॉक्स मान ले कि 10 किलोग्राम का है या फिर 8 किलोग्राम का है मान लो, सपोज that, तो होगा क्या? Now this box will, now this box will receive upward force of 200 newton. This box will receive upward force of 200 newton, whereas the gravity will pull the object in the downward direction. Pull of gravity will be downward, and that pull of gravity will be 8 into gravity G, which is taken as 10, so 80 Newton. Now gravity is pulling this object by 80 Newton in the downward direction, and we, with the help of pulley, are pulling this object in the upward direction with 200 Newton. These two are unbalanced forces. One side the force is 200 Newton, on the other side you have a force of only 80, 80 Newton. So these are unbalanced forces. And net force, net unbalanced force की बात करें अगर, how much is net unbalanced force? तो net unbalanced force will be 200 acting in the upward direction minus 80 acting in the downward direction, which is 120 Newton. So 120 Newton का एक unbalanced force है, and Newton says that whenever you have unbalanced force, you will get acceleration. Any unbalanced force will create acceleration. And so acceleration of that 8 kg body, if I want, if you want to find out acceleration of that body, then the acceleration of that body should be this unbalanced force, which is 120 Newton, and divided by the mass of object, which is 8 kilogram, 120 by 8, which I suppose that 15 meter per second square, अगर मेरी मैथ सही है तो, राइट, 120 by 8. रणधीर, 8 केजी पर टेंशन फोर्स अपवर्ड ही लग रहा है, डाउनवर्ड नहीं लग रहा। सुनो, इस बात को समझो, आप पुली का रूल समझो। पुली क्या करता है? पुली सिंपली एक Machine की तरह काम कर रहा है। Whatever force you apply in the downward direction, the pulley will simply transfer this force to the left side in upward direction. You means your downward pull of 200 Newton will be transferred to the block With change of direction that means आप डाउनवर्ड फोर्स लगा रहे हो, उतना फोर्स उस ब्लॉक के ऊपर ऑटोमेटिकली लग जाएगा, अपवर्ड डायरेक्शन में लग जाएगा। उसी को हम टेंशन फोर्स का नाम दे रहे हैं। इस 200 न्यूटन को ही आप नाम दे सकते हो टेंशन फोर्स को, अलग से फिर कोई और टेंशन फोर्स दिखाने की जरूरत नहीं है। रणधीर यादव जी, राइट। ये है हमारा पुली का कंसेप्ट, ये इस पुली का कंसेप्ट है। एक और एग्जांपल देके देखे थे कार्तिक, एक मिनट कार्तिक हैंड डाउन करो, अगले अभी नेक्स्ट सेशन में डाउट पूछना भी। एक और एग्जांपल ले रहे हैं। यहाँ पर मान लो अगर हमारे पास कुछ इस टाइप से है, 90 डिग्री का केस नहीं है, मतलब ऐसा केस है। कार्तिक हैंड डाउन करो, बाद में बताएंगे भी। और ऐसे मान लो हम यहाँ कहीं पर हैं, ठीक है, हम लोग ऐसे हैं, तो पुली का काम आपको समझाते रहे क्या है, ठीक है, पुली का काम देख लो और आपको जल्दी से इस एग्जाम्पल को कंप्लीट करेंगे। अब मान लो हम यहाँ कहीं पर खड़े हैं, ठीक है, हम यहाँ कहीं पर खड़े हैं और हमने क्या किया, इसको पकड़ा और इसको अपनी तरफ खींच रहे हो, pulling to the left side, आप इसको लेफ्ट साइड पुल कर रहे हो। और मान लो ये पुल जो है वो आपका 100 न्यूटन का है, सपोज that, और यहाँ पर 4 किलोग्राम की बॉडी है और ये एक पुली है यहाँ पर। तो आपको सिर्फ एक बात समझनी है, और इस पुली को हमने किसी तरीके से कहीं पर फिक्स कर रखा है ताकि ये ऊपर नीचे ना हो पाए। तो पुली के बारे में आप सिर्फ एक बात समझो कि ये एक मशीनरी के तरीके से काम करेगा, जस्ट एक मशीन है जिसका काम क्या है, जो आपका पुलिंग फोर्स है, your pulling force of 100 newton, जो आप 100 न्यूटन का यहाँ पर पुलिंग फोर्स लगा रहे हो ना, ये पुलिंग फोर्स इस मशीन की वजह से, यानी पुली की वजह से इसके ब्लॉक के पास ट्रांसफर हो जाएगा। ये इसका काम है। जितना भी आप पुलिंग फोर्स लगाओगे वो उस पुली की वजह से, मशीन की वजह से उस 4 किलोग्राम के ब्लॉक की तरफ ट्रांसफर होगा। अब क्वेश्चन है कि ट्रांसफर होके कौन सी डायरेक्शन में होगा, क्योंकि जो हम लोग पुल कर रहे हैं, हम लोग का पुलिंग फोर्स वो तो लेफ्ट साइड पर है, हम लोग स्ट्रिंग को लेफ्ट साइड पर पुल कर रहे हैं, तो क्या हम लेफ्ट साइड पर ही यहाँ पर भी ट्रांसफर होंगे? सो ट्रांसफर तो होंगे लेकिन डायरेक्शन चेंज होगा, ट्रांसफर तो होगा लेकिन डायरेक्शन चेंज होगा। हाँ श्रेष्ठ, बिल्कुल, पुली जो है वो सिर्फ फोर्स की डायरेक्शन को चेंज करेगा और वो फोर्स की डायरेक्शन को हमेशा स्ट्रिंग के पैरेलल आएगा, स्ट्रिंग के पैरेलल, स्ट्रिंग के पैरेलल। तो क्योंकि यहाँ पर वर्टिकल स्ट्रिंग है तो ये ट्रांसफर होकर के ऊपर की तरफ लगेगा, स्ट्रिंग की तरफ। जैसा स्ट्रिंग होगा, अगर वर्टिकल स्ट्रिंग है तो वर्टिकल, हॉरिजॉन्टल स्ट्रिंग है तो हॉरिजॉन्टल, जैसा भी स्ट्रिंग होगा उसके हिसाब से लगेगा। तो वो जो आपका 100 न्यूटन था वो यहाँ पर ऊपर की तरफ ट्रांसफर हो गया, ट्रांसफर हो गया चेंज ऑफ डायरेक्शन से।
हाँ जी पौरुष, ठीक है। और उसके अलावा, ठीक है, तो ये जो हंड्रेड न्यूटन देख रहे हो ये ट्रांसफर हुआ है, ठीक है, ट्रांसफर ऑफ योर पुल, उसको ट्रांसफर किया हमने यहाँ पर। उसके अलावा ग्रेविटी का पुल, पुल ऑफ ग्रेविटी जो कि 40 है। अब आप देखो अनबैलेंस फोर्स कितना है, तो अनबैलेंस फोर्स यहाँ पर अगर आप कैलकुलेट करते हो तो अनबैलेंस फोर्स की वैल्यू यहाँ पर 60 न्यूटन है ऊपर की तरफ, और एक्सेलरेशन निकालने के लिए 60 डिवाइडेड बाय 4 कर देंगे, which is again 15 metre per second square. ये इस तरीके से क्वेश्चन सॉल्व किए जाते हैं इसके, ठीक है। समझ आया इसको कि पुली का काम क्या है? पुली का काम सिर्फ आपके पुलिंग फोर्स को दूसरे साइड पे ट्रांसफर करने का है इन अ डिजायर्ड डायरेक्शन। अभी फिर समझाते हैं नेक्स्ट मीटिंग में, है ना, फिर समझाते हैं इसको, एक आध एग्जांपल और लेते हैं अभी और क्लैरिफाई कर देंगे आपको पुली का कंसेप्ट भी। तब तक आप रिवाइज करिए इसे, ठीक है। समझाते हैं इसको, एक्सप्लेन करते हैं अभी फिर से। रणधीर मैं एक्सप्लेन कर रहा हूँ, मैंने कहा ना आप तब तक अभी इसको कंसंट्रेट करके देखो।